नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए अंत तक बने रहिए। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगर आप चाहते हो कि अच्छी जानकारी आपको मिलती रहे तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कर सकते हैं आप। तो दोस्तों आज मैं बात कर रहा हूँ BenadrylSyrupKhansiKa के बारे में। आजकल का जो मौसम है उसमें वायरल फीवर के साथ साथ सर्दी जुकाम खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और सूखी खांसी के साथ में बलगम वाली खांसी भी हो रही है। श्वास लेने में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है लोगों को, बलगम जम जाता है, वो निकलने का नाम नहीं लेता है। और उसमें कौन सा कॉफ सिरप आपको लेना चाहिए उसके बारे में आपको बताऊँगा। दोस्तों BenadrylCoughSyrup जो होता है कॉफ सिरप, वो Johnson and Johnson private limited का एक प्रोडक्ट है और ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट बनाती है। BenadrylCoughSyrup में क्या है, इसके अंदर है डाइफेनहाइड्रामाइड, एमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट। ये तीनों ही चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है ये बेनाड्रिल को बहुत ही अच्छा कॉफ सिरप के कैटेगरी में खड़ा करता है। तो ये इतना फ़ायदा क्यों करता है, इसका कंपोजिशन क्या है? देखिए डाइफेनहाइड्रामाइड जो है ये आ, एक प्रकार का एंटी एलर्जिक है। जब सर्दी जुकाम के साथ साथ बॉडी में एलर्जी हो, आंखें लाल हो जाता है, श्वास लेने में भी दिक्कत होता है, छींकें आती है, तो उस समय डाइफेनहाइड्रामाइड जो कि एक एंटी एलर्जिक है उसको लेने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और इससे खांसी आना तुरंत ही रुक जाता है। इसके साथ साथ एमोनियम क्लोराइड जो होता है, देखिए दोस्तों एमोनियम क्लोराइड एक एक प्रकार का एक्सपेक्टोरेंट है। दोस्तों जो एक्सपेक्टोरेंट का काम होता है वो ये होता है कि जो बलगम है उसको निकालना हमारे फेफड़ों में से और बलगम को छोटे-छोटे टुकड़ों में आ, आ, जमा के उसके छोटे-छोटे दाने टाइप का बना के जो खांसी के साथ में वो निकल जाता है। और अगर बलगम आपका गाढ़ा है बहुत ही तो उसको छोटे-छोटे भागों में तोड़ने का काम करता है और फेफड़े को साफ करने का काम करता है। इसको पीने के बाद में जब कफ सिरप में ये मिला होता है, एकदम तुरंत जो खांसी होती है, खांसी के साथ साथ जो फेफड़े में या गले में जो श्वास नली में जो जलन होता है उसमें एकदम से अल्टीमेट रिलीफ मिलता है। साथ साथ इसके अंदर है सोडियम सिट्रेट। सोडियम सिट्रेट जो होता है ये बलगम को पतला करता है। ये ये एक म्यूकोलाइटिक होता है और इसका जो काम होता है बलगम को पतला करना। गाढ़ा बलगम को पतला करके ये श्वास नली से निकलने में मदद करता है। इसको लेने से जो श्वास नली है उसमें संकुचन पैदा होता है और उससे बलगम को निकलने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है और ये श्वास नली में हुए सूजन और इन्फेक्शन को भी सही करने का काम करता है सोडियम सिट्रेट। तो ये तीनों चीज़ों का जो मिश्रण है, इनको मिला करके बेनाड्रिल सिरप एक बहुत ही अच्छा कॉफ सिरप बन जाता है। इसका इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के लिए करना चाहिए। अगर आपको सूखी खांसी भी हो रही है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको उसमें रिलीफ ज़रूर मिलेगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको पता नहीं चलता है कि सूखी खांसी है और या बलगम वाली खांसी है। बलगम होता है लेकिन आपको पता नहीं होता है कि बलगम है कि नहीं, बलगम निकलता नहीं है तो आपको लगता है कि सूखी खांसी, इसलिए आप सूखी खांसी वाला आ, सिरप लेते हैं। लेकिन आप अगर बेनाड्रिल कॉफ फार्मूला का जो सिरप है उसको अगर लेंगे तो आपका सूखी खांसी भी अगर है तो वो सूखेगा नहीं, और जो बलगम वाली खांसी अगर है तो बलगम आपको निकल देगा और किसी प्रकार का सीने में बलगम को जमने नहीं देगा, आपको किसी प्रकार का नुकसान नहीं होने देगा। और इसका डोज जो होता है दोस्तों, एडल्ट में 10 एम एल दवाई सुबह दोपहर शाम तीन टाइम लेना चाहिए। इसको इसको बिना पानी से लेना ही सही रहता है। इसको आप पानी में, गर्म पानी में मिलाकर भी ले सकते हैं। इसको हमेशा खाना खाने के बाद ही लेना चाहिए या खाना खाने के बीच में लेना चाहिए। अगर आपको इमरजेंसी में कभी भी खांसी आती है तो आप इसका इस्तेमाल कभी भी कर सकते हैं, चाहे रात में हो या दिन में हो, किसी भी समय आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी अगर साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो इससे, चूँकि इसमें एंटीहिस्टामिन होता है तो उससे आपको नींद आ सकती है, आपको कमज़ोरी हो सकती है आपको, और ब्लड प्रेशर आपका लो हो सकता है। इसको पी करके गाड़ी नहीं चलाना चाहिए, उससे आपको एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है, क्योंकि इससे थोड़ा सा नशा वाली बात है कि नशा होता है थोड़ा सा इसमें, क्योंकि इसमें डाइफेनहाइड्रामाइड होता है, इससे नींद आती है। तो इसका कोई गंभीर परिणाम तो नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें पेट दर्द, मरोड़, गैस अपच भी बन सकता है, उबकाई भी आ सकती है। अगर इस प्रकार की कोई भी छोटी मोटी समस्या हो सकती है, आपको होती है, तो आप डॉक्टर से मिलके उसका समाधान करिए। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि बेनाड्रिल कॉफ फार्मूला सिरप के बारे में जो संक्षेप में मैंने जानकारी दिया है वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी, और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारी ये जानकारी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।